हेलो एवरीवन, कैसे हैं हो आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो व्यूअर्स, आज यहाँ पर आप दो डेक देख रहे होंगे। बेसिकली आज मैं यहाँ पर इस रीडिंग में ये देखने जा रही हूँ कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं, इस पर्सन के मन में, दिल में आपको लेकर पहले क्या था, पहले क्या सोच इनकी आपको लेकर बनी हुई थी और अब इनकी सोच करंट में आपको लेकर क्या बनी है, इनकी सोच में अब आपको लेकर कितना फ़र्क आ गया है, क्या-क्या फ़र्क आया है, इस चीज़ को व्यूअर्स मैं यहाँ पर देखूंगी। तो उसके लिए ऑब्वियसली पहले मुझे इनकी ये एनर्जीज देखनी पड़ेगी कि पहले इनके विचार आपको लेकर क्या थे, इनकी सोच आपको लेकर क्या थी, या किस तरह के इंसान के तौर पर ये पर्सन आपको देखते थे। तो आप अगर आप इस तरह की रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप पहली चीज़ तो अंत तक रीडिंग में ज़रूर से बने रहिएगा ताकि आपको आपके सवालों का जवाब मिल सके। उसके अलग इस तरह की रीडिंग में इंटरेस्टेड है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें ताकि मैं जब भी चैनल पर कोई नई रीडिंग लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर से पहुँच सके। बैक टू द रीडिंग, आपको ध्यान रखना है कि रीडिंग के दौरान आप मैक्सिमम फोकस अपना अपने पार्टनर के ऊपर बनाएंगे। हो सके तो उनका और अपना नाम आप मन ही मन में तीन से लेकर पाँच बार ज़रूर से लेंगे। कलेक्टिव और एक जनरल रीडिंग होगी, इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना होगा। एंड इवन एक टाइमलेस रीडिंग होगी, तो जब भी आपके सामने आएगी आप बेझिझक होकर इस रीडिंग को देख सकेंगे। तो फोकस बना लीजिएगा अपना अपने पार्टनर के ऊपर, क्योंकि मैं सबसे पहले ये देखने जा रही हूँ पहले इस इंसान की सोच आपको लेकर क्या बनी हुई थी, किस तरह के इंसान के तौर पर ये आपको देखते थे, आपके बारे में समझते थे। इस चीज़ को व्यूअर्स यहाँ पर इस रीडिंग में कवर करा जा रहा है, ठीक है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन व्यूअर्स को पहले किस तरह के इंसान के तौर पर देखते थे, व्यूअर्स के पर्सन की सोच व्यूअर्स को लेकर पहले क्या बनी हुई थी जब ये इस रिश्ते में थे, जब इस रिश्ते में एक नई शुरुआत करी थी। डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन की सोच व्यूअर्स को लेकर पहले क्या बनी, डिवाइन गाइड कीजिए। तो यहाँ पे है ace of wands, five of pentacles, hierophant, empress, five of cups. Guide कीजिए, बताइए स्पिरिट गाइड डिवाइन। व्यूअर्स के पर्सन की सोच पहले व्यूअर्स को लेकर क्या थी, किस तरह के इंसान के तौर पर ये देख रहे थे। Page of swords reversed, sun and reversed, ten of wands, ace of cups, Seven of swords and bottom की एनर्जी एट ऑफ हैंड्स। ठीक है, तो सबसे पहले मैं एक बार आपको राशियाँ बता देती हूँ। वैसे तो सभी राशियाँ हो जाएंगी, अभी दूसरे डेक से भी कार्ड्स निकाला जाएगा और आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जीज को पढ़ा जाएगा। ये है एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि, कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि, जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि, टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि। तो लो सभी एलिमेंट्स हो गए। नंबर की बात करूँ तो one, five, three, eleven, two, ten, one again, seven and eight. Month की अगर बात करूँ तो जनवरी, मई, मार्च, अगस्त, अक्टूबर, जनवरी, जुलाई, नवंबर एंड फरवरी। ये मुझे कुछ मंथ्स आपके लिए इम्पॉर्टेंट बनते हुए दिख रहे हैं। तो हो सकता है इन मंथ्स में आपकी इस रिश्ते में नई शुरुआत हुई हो, इन मंथ्स में ये पर्सन आपसे पहली बार मिले हों, आपसे बिछड़े हों इसी मंथ में, इसी मंथ में आपको इनका बर्थ मंथ या आपका बर्थ मंथ हो। ठीक है, देखिएगा जब इस रिश्ते में नई शुरुआत हुई तो, तो डेफिनेटली ये पर्सन आपको लेकर क्या, आपसे जुड़े हुए रिश्ते को लेकर क्या काफ़ी ज़्यादा पैशनेट थे, यानी कि इन्हें काफ़ी अच्छा लगता था आपसे बात करना। और ये भी चांसेस है ये चीज़ें आपसे कह कही भी हो इन्होंने कि इन्हें आपसे बात करना अच्छा लगता है, या आपको लेकर इनके दिल में कितना पैशन है, कितना जुनून है, या इन्हें आपकी लत पड़ गई है। उस पैशन को ये अलग-अलग जेस्चर के वे में आपको एक्सप्रेस भी करते थे। मतलब पहले ये इनके दिल में आपको लेकर कितना जुनून भरा है या आपका इन्हें किस लेवल पर नशा है, वो सभी चीज़ें ये पर्सन आपको डेफिनेटली यहाँ पर बताते होंगे। फिर चाहे माध्यम इन्होंने कुछ भी क्यों ना चुन रखा हो, आपका जो भी ड्रेसिंग सेंस था, आपका जो भी बोलने का तरीका था, जिस भी तरह से आप दिखते थे, पार्टीज़ में जा रही हो तो आप जो भी पहनते थे, वो सभी चीज़ें इस इंसान को ना आपको लेकर एक अलग लेवल पर आकर्षित करती थी, या यूँ कहो तो ये इनका अट्रैक्शन आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा बढ़ता था। वही चीज़ें इस इंसान को इस रिश्ते में एक न्यू ब्रांड बिगनिंग करने के लिए, इसी में बने रहने के लिए, इसी में बस अपने आप को समेटने के लिए, इससे अलग कुछ और ना देखने के लिए भी इन्हें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बोलती थी। यानी कि यहाँ पर ये पर्सन पूरे रीति रिवाजों के साथ आपसे शादी करने की इच्छा तक उस अट्रैक्शन, उस फीलिंग्स के चलते रख रहे थे। भले आप दोनों के बीच में उस वक्त में ट्रेडिशन, कास्ट, परंपराओं, रिलीजियस, मैरिड अनमैरिड, ये सब डिफरेंसेस थे, लेकिन उस पल में, उस वक्त में इनके लिए वो चीज़ें इतनी मैटर नहीं करती थी जितना आपसे बात करना, आपके लिए अपने पैशन को, जुनून को एक्सप्रेस करना हुआ करता था। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं देख पा रही हूँ कि आप चाहे इनसे मैरिड हो या अनमैरिड हो, वो मैटर करता नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं एक ट्रेडिशन के नाम पर, डिफरेंसेस के नाम पर इनके सर पे, मन पे हमेशा एक बोझ बंधा रहा या हमेशा एक बोझ डाला गया। फिर चाहे ये बोझ इनके मन में, इनके दिल में ना इनके परिवार वालों ने डाला हो डिफरेंसेस के नाम का, या फिर आप इनके परिवार में मर्ज नहीं हो पाओगे ट्रेडिशंस, कास्ट, एज गैप के नाम का, तो वो सभी चीज़ें इनके मन में ना काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रेस के तौर पर हमेशा रहीं, जिसे लाद कर ये पर्सन कहीं ना कहीं व्यूअर्स आपके साथ चलते जा रहे थे। यानी कि जितना शुरुआती तौर में आपने इनका पैशन, इनका जुनून देखा एक्सप्रेस होते हुए, धीरे धीरे करके आपने इनके बिहेवियर में बहुत सारे चेंजेस देखे होंगे। एज एन कि जितना ज़्यादा ये आपके साथ खुश रहते थे, वो एक्सप्रेस करते थे, वो एक्सप्रेस करना इन्होंने बंद कर दिया, बहुत लिमिटेड कर दिया। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है आपकी केयर करनी बंद कर दी, लेकिन उस वक्त पे इनकी एक ऐसी सिचुएशन चल रही थी जिसमें इन्हें आपसे प्यार ज़्यादा चाहिए था, जिसमें इस इंसान को ना आपका सपोर्ट, आपका सहारा ज़्यादा चाहिए था आपको देने से ज़्यादा। और कहीं ना कहीं आपके दिल में उस वक्त में ये शक डेवलप होना शुरू हो गया कि कहीं ये मुझे चीट तो नहीं कर रहे हैं, कहीं इनकी ज़िंदगी में कोई थर्ड पार्टी तो नहीं है जिसका आइडिया मुझे नहीं है, या फिर आपके मन में उस परिवार को लेकर शख्स डेवलप होने शुरू हो गए। आपने कभी भी ये कोशिश नहीं करी कि इनके स्ट्रेस का कारण क्या बन रहा है, या आपकी इस वक्त में ही इस इंसान को ज़्यादा केयर की, ज़्यादा नरिश की ज़रूरत है। और इसी चीज़ को इन्होंने इस रिश्ते में कहीं ना कहीं कम देखना पाना शुरू कर दिया, जिसके चलते यहाँ पर ये पर्सन अपना अक्सर टाइम ना आपसे हटकर सोशल मीडिया पर देना शुरू कर दिए हों। यानी कि इन्होंने सोशल मीडिया पर रहना अपने आप को ज़्यादा शुरू कर दिया हो, चाहे वो ऐसे ही बस स्क्रॉल कर रहे हैं, यूट्यूब भी देख रहे हैं, फेसबुक पे जा रहे हैं, लेकिन उसके पीछे का कारण था अंदर की तकलीफ़। वो तकलीफ़ थी कि शायद इन्हें इस रिश्ते में बीच में छोड़कर जाना पड़ेगा, आपको बैक स्टेप करना पड़ेगा और इन्हें कोई और डिसीज़न लेना पड़ेगा, आपसे हटकर डिसीज़न लेना पड़ेगा। यानी कि इन शॉर्ट शब्दों में व्यूअर्स मैं यहाँ पर ये देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को पहले से ही वो डर लगने लगा था, जो डर आपकी ज़िंदगी में बहुत बाद में आया। ठीक है, यहाँ पर मुझे मई मंथ की पॉसिबिलिटी ज़्यादा दिख रही है कि मई मंथ में कुछ मेजर आप लोगों की ज़िंदगी में हुआ, जिसके चलते ना वो चीज़ें वहाँ से एक बार बिगड़ी तो वो बस बिगड़ती चली गई, उसके बाद उस वो सुधर नहीं पाई। इस इंसान ने एक वक्त पे आकर वही चीज़ें करी जिसका डर भी इन्हें था और जिस चीज़ के लिए इन्हें स्ट्रेस भी था कि जब वक्त यहाँ पर आएगा आप में और उनमें चुनने का, तो इन्हें उन्होंने उन्हें चुनना पड़ेगा, आपको पीठ दिखानी पड़ेगी, आपको बैक स्टेप करना पड़ेगा। ठीक है, सो ऐसा यहाँ पर है कि व्यूअर्स आप ही को इस चीज़ की नॉलेज नहीं थी, लेकिन इन्हें पता था कि वो वक्त अब दूर नहीं है या वो वक्त ज़रूर से इस रिश्ते में आएगा। ठीक है, अगेन कहना चाहूँगी, चाहे आप इनसे मैरिड हो अनमैरिड हो, डजेंट मैटर, लेकिन इन्हें ये चीज़ें पता थी कि ये, क्योंकि ये चीज़ें बार बार इनके सामने बोली जाती थी, चाहे वो फ़ोन पर बोली जा रही हो, उनके सामने बोली जा रही हो।
ठीक है, हालांकि इस चीज़ का इन्हें उस वक्त में अफसोस भी रहा, इस चीज़ से ये बहुत अकेले भी पड़े, लेकिन औरों की खुशियों के चलते इस इंसान ने अपने पैशन, अपने जुनून, अपने प्यार सबको जैसे कुर्बान करने की ठान रखी थी और उसी के चलते इन्होंने पहले आपको अपनी ज़िंदगी से दूर करा। आप में इस इंसान को कोई कमी नज़र नहीं आई या आपको लेकर इनके दिल में ऐसा नहीं था कि प्यार नहीं था, या ऐसा भी यहाँ पर नहीं देख पा रही कि इन्होंने कभी आपसे सच्चा प्यार ही नहीं करा। सब चीज़ें यहाँ पर ज़िंदा हैं, यहाँ पर सब चीज़ें दिखाई दे रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हालात यहाँ पर ऐसे बने जिस चीज़ का बस आइडिया इन्हें था, जिस चीज़ को कभी इन्होंने डिस्कस सही तरीके से ओपनली आपके सामने नहीं करा। अगर आपके सामने उस चीज़ को ये पर्सन क्लियर करते तो शायद चीज़ें इतनी भी मैसी ना होती। तो वही चीज़ें यहाँ पर व्यूअर्स हुई हैं। तो आपको ये बहुत अच्छा एकदम परफेक्ट पर्सन के तौर पर देखते थे, देख भी रहे थे। हो सकता है थोड़ा सा स्टेटस वाइज भी आप काफ़ी ज़्यादा हाई हो, तो उसके भी मुझे चांसेस मेरे कुछ व्यूअर्स के केस में बनते हुए दिख रहे हैं। ये सभी चीज़ें इन्हें कहीं ना कहीं आप ही के साथ बने रहने के लिए, इस रिश्ते में एक नई शुरुआत करने के लिए बोलती थी। खोट जो भी था, प्रॉब्लम जो भी थी, वो कहीं ना कहीं इनके में, इनमें थी या इनके आसपास के माहौल में थी, जिसके चलते इस इंसान ने आपसे कट होना अंत में जाकर स्वीकारा और ये पर्सन आपसे कट भी हुए हैं। तो पहले इनकी सोच आपको लेकर ये थी जैसे एक नई दुनिया जी रहे हैं, इस दुनिया से कभी भी बाहर नहीं आना चाहते थे। इस दुनिया में ये पर्सन आपके साथ बने रहना चाहते थे, आपकी जिम्मेदारी तक ये पर्सन उठाना चाहते थे, लेकिन किसी और जिम्मेदारी को उठाने के चलते आपसे जुड़ी हुई जिम्मेदारियों को इस इंसान ने साइड में रख दिया। ठीक है, तो वो चीज़ें मुझे यहाँ पर दिख रही हैं। अब देखती हूँ अब इनकी सोच आपको लेकर क्या बन रही है, अब ये पर्सन आपको लेकर कैसा फील करते हैं। ठीक है, अब जब इन्होंने सब कुछ चीज़ें ख़राब कर ही दी हैं तो उसके बाद गाइड कीजिए और बताइए डिवाइन, मेरे व्यूअर्स के पर्सन की सोच अब व्यूअर्स को लेकर क्या बन रही है, अब वो किस तरह के इंसान के तौर पर देख रहे हैं और अब किस तरह की सोच इनकी बन रही है। डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए। व्हील ऑफ फॉर्च्यून, देखो राशियाँ नहीं बताऊंगी, राशियाँ सभी हो गई हैं क्योंकि the world, five of pentacles again है, knight of cups, king of cups. Guide कीजिए और बताइए डिवाइन, मेरे व्यूअर्स के पर्सन की सोच अब व्यूअर्स को लेकर क्या बन रही है, किस तरह के इंसान के तौर पर अब ये देख रहे हैं। Eight of swords, Seven of Pentacles, Devil in reversed, Four of Pentacles, Page of Pentacles, bottom is Five of Cups. देखो बेसिकली आपकी ज़िंदगी से दूर जाने के बाद इनकी ज़िंदगी, इनकी किस्मत ने बहुत बड़ी यहाँ पर पलटी मारी है, या पूरी तरह से जैसे मानो इनकी किस्मत ही यहाँ पर बदल गई है। यहाँ पर जैसे मुझे ये चांस बनता हुआ दिख रहा है कि आपसे दूर जाने की वजह से, आपसे अपने आप को दूर करने की वजह से इस इंसान ने अपनी अच्छी खासी चलती हुई जॉब, बिजनेस या अच्छा खासा अपना फैमिली फ्रेंड सर्कल होने के बावजूद भी उसे छोड़ा, क्योंकि इन्हें आपसे दूर जाना था। और उस सभी के चलते इन्हें ना आप उनसे भी अपने आप को दूर करना पड़ा और उनसे दूर करके अल्टीमेटली इनकी ज़िंदगी ने जैसे मानो पूरी तरह से यहाँ पर पलटी मारी हो। तो यहाँ पर अल्टीमेटली आपके पार्टनर अपने आप को आपसे दूर करने के लिए अपनी ज़िंदगी में इन्होंने क्या-क्या चीज़ें कुर्बान करी हैं, क्या-क्या चीज़ें सेक्रीफाइस करी हैं, वो चीज़ें ये पर्सन जितना ज़्यादा सोचते हैं उतना ज़्यादा इस इंसान को यहाँ पर अपने आप पर ही बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। तो वो मुझे इनकी एनर्जीज जैसे दिख रही है। इन्हें ये लग रहा है अब जैसे कि आपकी वैल्यू तो इन्हें समझ में आ गई है, क्योंकि ऐसा तो नहीं था आप में कोई खोट था या आप में कोई प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम तो इनमें थी या इनकी उस छोटी सोच में थी या इनके उस परिवार की छोटी सोच में थी। लेकिन ये सभी दूरियों ने इस इंसान को आपकी इम्पोर्टेंस तो समझाई, लेकिन साथ ही साथ मैंने ये भी समझाया कि आपने अपने आप को काफ़ी ज़्यादा अब कवर कर लिया है। इनके दिल में, मन में हालांकि अब आपको लेकर भी ये फीलिंग्स डेवलप हो रही हैं कि शायद बस इन्होंने ही आपको अब अपनी आपकी यादों से ज़िंदा कर रखा है। आपने कहीं ना कहीं इतना कुछ होने के बाद इनकी यादों को, इन इनको लेकर जो आपके दिल में इमोशंस, जज्बात थे, आपको उन्हें, आपने उन्हें कहीं बहा दिया होगा। कल तक कहीं ना कहीं ये चीज़ें थी कि आप ऐसा कुछ नहीं करोगे, लेकिन आज डेफिनेटली जितना ज़्यादा आपने अपने इमोशंस को काफ़ी ज़्यादा काबू करा है ना, वो सभी चीज़ें इस इंसान के दिल में ये चीज़ें डाल रही हैं कि आपने अपने इमोशंस पर काफ़ी हद तक अब कंट्रोल कर लिया होगा। आप इनका इंतज़ार भी नहीं करना चाह रहे होंगे और आप उस बीते वक्त में शायद ही अब लौटना भी चाहोगे। तो वो सभी चीज़ें या उस तरह से ये पर्सन आपको या आपसे जुड़े हुए रिश्ते को देख रहे हैं। इनको ये भी लग रहा है कि इनके बीते एक्शंस को लेकर आपके दिल में इनको लेकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी होगा, काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी भी होगी और उस नाराज़गी के चलते आप पता नहीं क्या कौन सा कदम उठा सकते हो, क्या कर सकते हो, इन्हें उस चीज़ का अब आइडिया नहीं है, क्योंकि तब में और आप में अब में बहुत ज़्यादा फ़र्क इस इंसान को दिख रहे हैं। कल तक आपको सिर्फ ये ही ये दिखाई देते थे, आप इन्हें ही देखना चाहते थे और आप आज में सिर्फ अपने आप को देख रहे हो। आपकी ज़िंदगी में अगर किसी और की जगह नहीं है तो आपकी ज़िंदगी में इनकी भी जगह नहीं बची है। वो सभी सोच बन रही है इस इंसान की इनके आज में व्यूअर्स। मुझे ये भी चांसेस दिख रहे हैं काफ़ी वक्त तक आपने इन्हें सोशल मीडिया पर स्पाई करा या काफ़ी वक्त तक आपने इन्हें सोशल मीडिया पर ढूंढा, लेकिन उस वक्त ना इन्होंने अपने आप को सोशल मीडिया से बिल्कुल कट कर लिया, वहाँ से उठकर जैसे मानो ये चले गए या अपनी सोशल साइट्स इन्होंने बंद कर दी हो। लेकिन अब आपने भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उसमें हेर फेर करा है, जो चीज़ें इन्हें और ज़्यादा श्योरिटी दिला रही हैं कि अब आप भी इन्हें सोशल मीडिया पर ढूंढ नहीं रहे हो। कल तक इन्होंने आपको अपने आप से छुपाया और आज आप इन्हें देखने में कोई दिलचस्पी भी नहीं रख रहे हो। तो वो सभी चीज़ें, वो सभी सोच इस इंसान की इनके आज में बन रही है। इन्हें ये भी लग रहा है कि अब आप एक ऐसे रिश्ते में क्यों आना चाहोगे जिस रिश्ते की जंजीरों ने आपको पूरी तरह से यहाँ पर तोड़ा या तोड़ कर रख दिया, तो आप भला अब ऐसे रिश्ते की तरफ क्यों बढ़ोगे। तो मतलब एक सेल्फ डाउट अब आपके पार्टनर को इनके आज में काफ़ी ज़्यादा है और इसी रीज़न के चलते ये पर्सन ना कहीं ना कहीं अपने इमोशंस को, आपकी यादों को, जिनको लेकर ये आप आज भी अब भी पॉजिटिव होते हैं, इनसिक्योरिटी डेवलप होती है, तो उसे कहीं ना कहीं ये पर्सन दबाए बैठे हैं, दफन कर रहे हैं या उसे अपने मन से अपने जहन से निकालने की ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। तो वो मुझे इनकी आज की सोच बनती हुई दिख रही है। ओवरऑल ये पर्सन आपको देखो व्यूअर्स, आप मानो या ना मानो, लेकिन हाँ आपको इनके होने ना होने से इतना फ़र्क नहीं पड़ रहा, उस तरह से आपको ये पर्सन ज़्यादा देख रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा और देखती हूँ मैं। गाइड कीजिए और बताइए डिवाइन, मेरे व्यूअर्स के पर्सन व्यूअर्स को अब किस तरह से देखते हैं। स्पिरिट गाइड डिवाइन गाइड कीजिए। Ace of pentacles, page of pentacles, six of cups, two of cups, two of wands, justice. Okay, देखो अब इवन इस इंसान को ये चीज़ें भी लग रही हैं कि अब आप ना एक ऐसे रिश्ते में नहीं जाना चाहते हो जिसमें डाउट्स रहे हैं, हमेशा इस चीज़ की घबराहट रहे कि मुझे छोड़कर ना चला जाए या चली जाए। अब आपको एक ऐसा रिश्ता चाहिए जहाँ पर एक हेल्दी शुरुआत हो, जहाँ पर चीज़ें बैलेंस में हो, जहाँ पर न्याय आपको मिले या लीगली वहाँ पर आपको ये चीज़ें मिले कि हाँ ये कभी आपको छोड़कर नहीं जाएंगे या कभी इस रिश्ते में आपको दगा नहीं करेंगे। तो ये पर्सन अब ये चीज़ें समझ पा रहे हैं कि कल तक जो रिश्ता आपके लिए मुंह जवानी ही काफ़ी हुआ करता था, आप उस पर यकीन कर लिया करते थे, अब आप उस रिश्ते पर मुंह जवानी तो क्या, अगर लिख कर भी आपको दे दिया जाए ना इस रिश्ते के बारे में कि आपको दगा नहीं देंगे, तब भी शायद अब आप यकीन नहीं करोगे, तब भी आप उस चीज़ को लेकर अपनी साइड से अपने लेवल पर पूरी तहकीकात करोगे, पूरी रिसर्च करोगे, या तब भी आपके दिल में उस रिश्ते को लेकर कन्फ्यूजन ही बने रहेंगे। तो वो सभी चीज़ें इस इंसान की इनके आज में सोचनी है। ठीक है, अब मैं या आज में ये पर्सन आपकी यादों को इस लेवल पर सोच रहे हैं व्यूअर्स, जैसे मानो इस इंसान को आप में ही इनका जीवन साथी दिख रहा है जिसको ये खो बैठे हैं, इनको अपना परफेक्ट हमदम, हम साथी दिख रहा है, तो वो उस तरह से ये पर्सन देख रहे हैं। लेकिन आप इन्हें इस तरह से उस नज़रों से नहीं देख पा रहे होंगे, वो सोचना इनका इनके आज में है। कल तक डेफिनेटली आपने इस पर्सन पर बहुत यकीन करा, लेकिन आप आज इस इंसान पर वन परसेंट भी यकीन नहीं करोगे, नहीं कर पा रहे हो, ये तक सोचना इस पर्सन का इनके आज में यहाँ पर बन रहा है। मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि पहले ये पर्सन आपसे क्या कहते थे, जो अक्सर इन्होंने कहा भी होगा आपसे, और फिर देखूंगी अब क्या कहना चाहते हैं ये आपसे। गाइड कीजिए, बताइए डिवाइन, मेरे व्यूअर्स के पर्सन पहले व्यूअर्स से क्या कहते थे, डिवाइन गाइड कीजिए। I listen to song and think of you. तो हो सकता है ये पर्सन कोई गाना सुनते हो और कहते हो कि जब भी ये गाना सुनते हैं ना तो ये आपको इमेजिन करने लगते हैं, आपके बारे में सोचने लगते हैं, ठीक है। I don't have the strength to speak to you. तो आपसे ये भी कहना कहते हो पहले कि ना जब भी आपके सामने आते हैं, आपसे जब भी बात करते हैं ना, तो एक तरह से इन्हें धुक धुक होने लगती है, घबराहट फील होने लगती है, एकदम से हिम्मत नहीं पड़ पाती इनकी आपसे बात करने की। You are so mysterious. आप एकदम से पहेली थे इनके लिए जिसे ये सुलझाना चाहते थे, और इसी रीज़न के चलते आपसे बहुत सारे ये सवाल भी करते हो। You are on my mind all the time. कहना कहते थे उस वक्त पे आपसे कि आप हर वक्त हर घड़ी इनके दिमाग में चलते हो। You don't know how sorry I am. और जब भी कोई गलती होती थी तो ये उस वक्त पे बहुत सॉरी फील करते थे। भले उस वक्त पे इन्होंने कभी आपसे मुंह से सॉरी ना बोला हो, लेकिन एक तरह से आपसे फिर भी सॉरी तो फील कर ही लिया करते थे। जैसे अब तो इनके मिजाज ही कुछ अलग-अलग से हैं। चलिए ये देख रही हूँ अब ये पर्सन आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, इनके मैसेजेस अब क्या हैं आपके लिए। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन अब व्यूअर्स से क्या कहना चाह रहे हैं। स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस अब क्या हैं व्यूअर्स के लिए। I decide to text you but then I just can't. तो इनके दिल में अभी भी आपसे बात करने की इच्छाएं उठती हैं, लेकिन फिर ये नहीं करते हैं आपसे बात, आपसे ये कहना चाह रहे हैं। I write poem about you. अब गाने तो नहीं, लेकिन आपको याद करके पोयम लिख रहे हैं। I have no healthy boundaries. अब कहना चाह रहे हैं अब इस रिश्ते में कुछ भी हेल्दी नहीं बचा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक बार इन्होंने इस रिश्ते को तोड़कर एक गांठ ऐसी बांध दी है जिसके चलते अब कुछ भी यहाँ पर हेल्दी नहीं नज़र आ रहा इन्हें। I appreciate you behind your back. अब आपके बैक के पीछे आपको अप्रिशिएट करते हैं। मैंने आपसे बोला ना कि कहीं ना कहीं आप इस इंसान को थोड़े बदले बदले मिजाज के नज़र आ रहे हो। No one compares to you, I have never felt for you. तो पहले भले इन्होंने ये चीज़ें नहीं महसूस करी हो, नहीं जानी हो कि आपका कंपैरिजन अगर ये करने चले ना तो डेफिनेटली ये उसमें नाकामयाब ही होंगे, यानी कि आपका कंपैरिजन ये किसी से भी नहीं कर सकते हैं। अब ये पर्सन आपसे इवन ये तक कहना चाह रहे हैं, ठीक है।
चलिए देखती हूँ इन सभी चीज़ों के चलते अल्टीमेटली आपको क्या करना चाहिए। मैं आपके लिए गाइडेंस के कार्ड्स देख रही हूँ व्यूअर्स। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस के कार्ड्स दीजिए और बताइए व्यूअर्स को अभी सिचुएशन को कैसे डील करना चाहिए, क्या करना चाहिए व्यूअर्स को अब। Completions, innocence, sharing, inner voice, mind and guidance. देखो बेसिकली ना आपसे क्या बोला जा रहा है, इन सभी चीज़ों में आप जब दोषी हो ही नहीं तो क्यों आप अपने आप को सज़ा दो। यानी कि यहाँ पर जब आपने कोई गलती करी नहीं है, आप तो इस रिश्ते में हमेशा अपने आप को पूरा होते हुए देखना चाहते थे और पूरा होते हुए आपने देखा भी, तो आपकी जब यहाँ पर कोई गलती नहीं है, आप पूरी तरह से जब यहाँ पर निर्दोष हो, तो क्यों आप यहाँ पर इस रिश्ते के बारे में सोच सोच कर अपना खून जला रहे हो, अपना मन परेशान कर रहे हो या स्ट्रेस ले रहे हो। आपसे बोला जा रहा है अब यहाँ पर वक्त है सिर्फ और सिर्फ अपने इंट्यूशंस की गाइडेंस सुनो, अपने इंट्यूशंस की सुनो और उसे फॉलो करो और उसके हिसाब से अपनी ज़िंदगी को अपने तरीके से अपने टर्म्स और कंडीशन के बेस पर आप जियो। अपने आप को कभी भी किसी और इंसान के बिना ना अधूरा मत समझो, क्योंकि यही चीज़ें ना आपके मन में ये चीज़ें डालना शुरू कर देती हैं कि भाई मैं उसके बिना खुश नहीं रह सकती या नहीं रह सकता। मतलब आप खुश भी रह सकते होंगे ना तो भी आप नहीं रह पाओगे। आपके चेहरे पर हंसी भी आएगी, स्माइल भी आएगी, तो आंखों से दर्द निकलना शुरू हो जाएगा, यानी कि आंसू निकलने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आप मेंटली अपने आप को इस तरह से प्रिपेयर कर चुके होंगे कि भाई मैं उसके बिना कैसे खुश रह सकती हूँ, या मुझे नहीं रहना है उसके बिना खुश, या मुझे नहीं होना चाहिए उसके बिना खुश। तो ये सभी चीज़ें आपके लिए एज अ गाइडेंस बोली जा रही है कि इन सब में अगर आपकी कोई गलती होती तो आप इस चीज़ को मानते, इस चीज़ को आप समझते, लेकिन जब आपकी कोई गलती नहीं है तो आप इस तरह की चीज़ें अपने मन में नहीं डालिएगा। ये आपसे आज की इस रीडिंग में एज अ गाइडेंस बोला जा रहा है व्यूअर्स, ठीक है। सो काफ़ी अच्छी रीडिंग रही, काफ़ी अच्छी गाइडेंस रही, बस आप कनेक्ट कर पाए हो मेरे लिए ये ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप कनेक्ट कर पाए लेकिन स्टिल आपने अभी तक लाइक, क्लेम, ग्रेटिट्यूड ये सब नहीं दिया तो आप दे दीजिएगा, आप कर दीजिएगा। चैनल पर आप पहली बार मुझे से इस रीडिंग के माध्यम से जुड़े जुड़ रहे हैं लेकिन स्टिल आपने अभी तक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं करा तो आप कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी चैनल पर आप लोगों के लिए कोई नई रीडिंग लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर से पहुँचे। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में। Okay, bye bye viewers.